नहीं, ऐसा है कि अभी दो दिन में चुनाव होने वाला है नगर पालिका और जिला पंचायत का, तो मैं तो लोगों से, हमारी जनता से यही मैसेज देना चाहता हूं कि बहुत सोच समझ करके आप फैसला करें, बहुत सोच समझ के अपने जनप्रतिनिधियों को चुने, क्योंकि मैं देख रहा हूं कि कुछ असली जो समस्या है, असली मुद्दे हैं, उसके ऊपर हमें सोचना चाहिए कि आज नगर पालिका को देखें या फिर जिला जिला पंचायत को देखें तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अधिकार जो होने चाहिए नगर पालिका को या जिला पंचायत को, वो अधिकार बचे ही नहीं है, सत्ता कुछ है ही नहीं। पूरा का पूरा प्रशासन अपने इच्छा के मुताबिक नगर पालिका चला रहा है, जिला पंचायत चला रहे हैं, और जो मुख्य जो बात है वो प्रशासन ही सीओ को नियुक्त करता है और वहां बिठाते हैं, वो चाहे नगर पालिका हो, वह चाहे फिर जिला पंचायत हो, और वह सीओ जो है वो सारे के सारे आदेश और निर्देश सिर्फ और सिर्फ केवल प्रशासन जो फैसला करता है उसी को अमल करता है। और वैसे वास्तव में देखा जाए तो ये सारे फैसले नगर पालिका और जिला पंचायत को लेने चाहिए और जनप्रतिनिधि आपस में चर्चा करें और उसके बाद वो रिजोल्यूशन पास करें, उसके बाद उसका अमल होना चाहिए। ऐसा नहीं हो रहा है नगर हवेली में। अभी हम देखें तो जो भी ये टैक्स बढ़ाया गया, यह टैक्स बढ़ाने का नगर पालिका का फैसला तो बाद में है, बट पहले प्रशासन ने ये फैसला कर लिया और बिल्कुल थोप दिया नगर पालिका को कि आपको ये इसको अमल करना है। प्रशासन अपने नगर पालिका हो या जिला पंचायत हो, अपने निर्णय को थोप देता है, तो जनप्रतिनिधि की ये जिम्मेदारी बनती है कि उसका विरोध करे, उसके ऊपर वो कहें कि नहीं, हम पहले हम लोगों से राय मशवरा करेंगे, हम चर्चा करेंगे, उसके बाद फैसला करेंगे। बट यदि आवाज ही नहीं उठेगी, अब चर्चा ही नहीं करोगे, आप विरोध ही नहीं करोगे, तो उसका सीधा एडवर्स जो इफेक्ट है वो जनता के ऊपर आता है। वही टैक्स में हुआ, वही तोड़फोड़ में हुआ, दुकानें टूटी गई, घर टूटे गए, ये जो सारे जो लोगों को नुकसान वाले फैसले हुए, उसमें एक तो निर्णय प्रशासन ने भी लिया और जो चुने हुए प्रतिनिधि नगर पालिका में बैठे उन्होंने विरोध नहीं किया। और एक एग्जाम्पल मैं देना चाहता हूं कि ऐसा ही जिला पंचायत में हुआ, 500 लोगों को निकाला गया, वह भी आदेश सीधा प्रशासन ने कर दिया कि इनको कल से आना बंद करा दीजिए। अब ये फैसले के सामने जिला पंचायत में आवाज उठी, हमारे प्रेसिडेंट और हमारे जो चुने हुए प्रतिनिधि हैं उन्होंने उसका विरोध किया, ठराव में लिया, ठराव में लेने के बाद वो हाईकोर्ट में गए। तो ये विरोध करने की ये रीत होनी चाहिए, नीति होनी चाहिए, जहां पर लोगों को हम नहीं, कुछ न्याय दिला पाए। ऐसा ही किस्सा नगर पालिका में हुआ, दो सौ बहनों को निकाल दिया गया।
तो किसी ने आवाज नहीं उठाई, किसी ने विरोध नहीं किया और वो बहन आज भी रोड पे है। तो ये बात हमें समझनी होगी कि नगर पालिका और जिला पंचायत की कार्यशैली क्या है। प्रशासन अपने सीओ को वहां बिठा देते हैं, सीओ की नियुक्ति करते हैं, सीओ की वही तबादले करते हैं, यानी कि सीओ की पूरी की पूरी कंट्रोल आज प्रशासन करता है। तो नगर पालिका का कहां अधिकार बचा, नगर पालिका का कहां पर अभी आ, कुछ चलने वाला है, जिला पंचायत का क्या क्या सत्ता बची है? इस बात के ऊपर सबको ध्यान रखना चाहिए। ये स्थिति रही तो आगे भी ऐसा ही होने वाला है।
मतलब
प्रदेश के सांसद के होने, होने के नाते मेरा मेरा ये कर्तव्य है और मैंने ये निर्णय लिया है कि पहले ये चुनाव के बाद जैसे नगर पालिका और जिला पंचायत बनती है तो जो नगर पालिका के अधिकार है या जिला पंचायत के अधिकार है उसके बारे में हमें सोचना होगा और वह आ, सोच करके ऐसा निर्णय लेना होगा कि जहां पर लोगों के लिए फैसले यदि लेने हैं तो वह नगर पालिका के पास सारे अधिकार होने चाहिए, जिला पंचायत के पास अधिकार होने चाहिए। और ये सारी बातें हम आगे या तो पार्लियामेंट में उठाएंगे या माननीय सुप्रीम कोर्ट में हम चैलेंज करेंगे। वो इसलिए कि आगे भी प्रशासन ऐसे ही मनमानी करने वाला है, अपने निर्णय नगर पालिका पे थोपेंगे, अपना निर्णय जिला पंचायत पे थोपेंगे और उसके बाद नगर पालिका जिला पंचायत कुछ नहीं कर पाएगी। मैं आपको सही कह रहा हूं, जनता सोच ले, हमारे यहाँ के सारे जो भाई बहन हैं ये इस बात को समझ ले, क्योंकि जन जनप्रतिनिधि जो चुने हुए प्रतिनिधि को भी पता नहीं है कि किस ढंग से काम करना है, उनके अधिकार क्या है उनको भी पता नहीं है। तो ये सारी बातों के ऊपर हमें आगे काम करना पड़ेगा, आगे एजेंडा मुद्दे बनाने पड़ेंगे और एक मजबूत नगर पालिका बने और एक जिला मजबूत जिला पंचायत बने, ताकि लोगों के बारे में, लोगों के समस्या के बारे में अच्छा निर्णय हो पाए। और दूसरी मैं बहुत अहम बात करने वाला हूं कि यदि चुने हुए प्रतिनिधि बोलना बंद कर देंगे, कुछ आवाज ही नहीं उठाएंगे, कुछ विरोध ही नहीं करेंगे, तो ये जो टैक्स बढ़ा है, ये जो तोड़फोड़ हुई है सड़क चौड़ी करने के नाम पर, ये काम आगे भी चलने वाले हैं। तो लोग ये समझ ले, हमारी जनता ये समझ ले कि कैसे व्यक्ति को सपोर्ट करना चाहिए, कैसा जनप्रतिनिधि होना चाहिए जो अपनी सब लोगों की समस्या के लिए आवाज उठा सके, बोले, प्रशासन के सामने बोले। बोलोगे ही नहीं तो समाधान कैसे होगा? चुपचाप रहेंगे तो समस्या बढ़ती जाएगी। और ये पांच साल हमने देखा कि चुने हुए प्रतिनिधियों ने अपनी आवाज नहीं रखी, बोले नहीं, इसलिए टैक्स कितना गुना बढ़ गया हम हमारे सामने है। सड़कें चौड़ी करने के ना, नाते घर और दुकानें तोड़, तोड़ी गई, वो हमारे सामने है। तो ये तो आगे चलने वाला है। यदि सक्षम नगर पालिका बनती है, सक्षम व्यक्ति नगर पालिका में बैठते हैं और जो प्रशासन के सामने आवाज उठा सकता है, प्रशासन की जो मनमानी है उसका विरोध कर सकता है, ऐसे लोगों को आना चाहिए, ऐसे लोग चुनने चाहिए।
मैं तो एमपी के नाते मेरी ये जिम्मेदारी है कि मैं लोगों की समस्या और लोगों की कठिनाइयों को मैं उजागर करूं, यहां प्रशासन के सामने और देश की पार्लियामेंट में और भारत सरकार के सामने। लेकिन मुझे भी तो नगर पालिका का सपोर्ट चाहिए, ऐसे जनप्रतिनिधि चाहिए जो समस्या हल करने में मुझे मदद करे। जिला पंचायत में भी तो ऐसे मुझे जनप्रतिनिधि चाहिए जो मैं जो का, जो कर रहा हूं उसमें मुझे सहयोग करे। तो आगे जनता हमारी, हमारे लोग बहुत सोच समझ करके फैसला करें ताकि एक अच्छी और सक्षम नगरपालिका बने, जिला पंचायत बने, जिसके साथ मिल करके हम काम कर पाएं। ये बहुत जरूरी है, अहम मुद्दा है और इसके बारे में हमारी जनता को सोचना चाहिए।